नमस्कार जोहार, मेरा नाम है अवंतिका और आप देख रहे The Fourth Pillar. आज 23 अगस्त झारखंड की राजनीति के लिए बड़ा दिन रहा। राज्य की सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ रैलियां निकाली और एक दूसरे से अपने अपने सवालों के जवाब मांगे। एक तरफ रांची में भारतीय जनता युवा मोर्चा ने आक्रोश रैली के तहत हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ अपना आक्रोश प्रदर्शन किया, वहीं दूसरी तरफ झारखंड मुक्ति मोर्चा ने झारखंडी अधिकार मार्च निकालकर भाजपा पर हमला बोला। मोरहाबादी में भाजपा की आक्रोश रैली में पुलिस के जवान और भाजपा कार्यकर्ताओं के बीच झड़प हो गई। भाजपा कार्यकर्ता सीएम हेमंत सोरेन से 5 सालों के कार्यकाल का हिसाब मांगने के लिए सीएम आवास का घेराव करने वाले थे। भारतीय जनता युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष शशांक राज ने युवाओं की मांग को दबाने का आरोप लगाते हुए हेमंत सरकार की इस कार्रवाई की निंदा की है। वहीं झारखंड मुक्ति मोर्चा ने न केवल रांची बल्कि झारखंड के कई जिलों में अधिकार मार्च निकाला और केंद्र की एनडीए सरकार पर निशाना साधा। झारखंड के अलग-अलग जिले में झामुमो जिला समिति द्वारा निकाले गए मार्च में बड़ी संख्या में नेता और कार्यकर्ता पार्टी के झंडे बैनर के साथ शामिल हुए और केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार को झारखंड और झारखंडी विरोधी करार दिया। राजधानी रांची में झामुमो का झारखंडी अधिकार मार्च जयपाल सिंह स्टेडियम से निकलकर फिरायालाल चौक तक गया, जिसमें झामुमो जिला अध्यक्ष मुश्ताक आलम, जिला सचिव डॉक्टर हेमलाल के साथ rajyasabha saansad डॉक्टर mahua maji भी शामिल हुई। इस दौरान mahua maji ने केंद्र सरकार पर झारखंड में operation lotus चलाने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि बार-बार प्रदेश में operation lotus चलाने का प्रयास होता है। केंद्रीय जांच एजेंसियों ईडी और सीबीआई के जरिए चुनी हुई सरकार को परेशान किया जाता है। प्रदेश के मुख्यमंत्री को जेल में डाला जाता है। राज्य सरकार के खिलाफ बार-बार षड्यंत्र किया जाता है। केंद्र सरकार को हर हाल में झारखंड को उसका अधिकार देना होगा। वहीं गिरिडीह के टावर चौक पर झामुमो का अधिकार मार्च निकाला गया। इस दौरान झारखंड मुक्ति मोर्चा के जिलाध्यक्ष संजय सिंह ने JMM कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि एक तरफ हेमंत सोरेन के नेतृत्व में सूबे का समुचित विकास हो रहा है। विद्यार्थी, युवा, किसान, महिला सभी के लिए एक से बढ़कर एक योजनाएं लागू की गई हैं। दूसरी तरफ भाजपाई यहां के लोगों को बरगलाने में लगे हैं। कहा कि जिला में भाजपाइयों का कोयला जमीन माफियाओं से गठजोड़ है। देवघर में भी झामुमो का झारखंडी अधिकार मार्च पुराना सदर अस्पताल देवघर परिसर से झामुमो जिला अध्यक्ष संजय शर्मा के नेतृत्व में निकाला गया। झारखंडी अधिकार मार्च में ढोल बाजे के साथ सैकड़ों की संख्या में झामुमो महिला मोर्चा एवं नगर कमेटी, जिला कमेटी के कार्यकर्ताओं ने BJP के विरोध में नारे लगाते हुए वीआईपी चौक तक पैदल मार्च किया। मौके पर जिलाध्यक्ष ने कहा कि झारखंडियों के हक की लड़ाई हम लड़ते आ रहे हैं। गुरुजी के नेतृत्व में झारखंड सरकार के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के दिशा निर्देश पर हम झारखंडी झुकना नहीं जानते, लड़कर लेना जानते हैं। BJP ने सिर्फ अफवाह फैलाकर सभी तरह का राज हासिल किया है, लेकिन झारखंड में पीछे रह गए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भारतीय जनता युवा मोर्चा की युवा आक्रोश रैली को लेकर भाजपा पर हमला बोला और दावा किया कि भाजपा को राज्य सरकार के खिलाफ उसकी साजिश का करारा जवाब मिलेगा। उन्होंने सोशल मीडिया मंच एक्स पर एक पोस्ट में कहा, लगातार झारखंडियों के अधिकारों एवं सम्मान की अनदेखी अब नहीं चलेगी, अपना हक हम लड़ कर लेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। मेरा नाम है अवंतिका और आप देख रहे थे the Fourth Pillar.